पश्वों के अंदर सबसे आसान तरीके से उनके external parasite जो उनका खून चूसते हैं जैसे जू, गिलोडी, चिचोडी या बाहर जो भी उनके उपर उड़ने वाले जानवर हैं ये वेठा रहते हैं और दिन बर उनका खून चूसते रहते हैं उन सबको सबसे आसान तरीके से हमके स से मिटा सकते हैं आज मैं एक ऐसा प्रोड़क्ट आपको बताने वाला हूँ कि जिसके application में आपको बहुत ज्यादा कि कोई दिक्कत नहीं आती है और उसकी result इतने अच्छे आते हैं कि आप हमेशा उसको याद रखेंगे और हमेशा उसका उपयोग करेंगे हम आज प्रोड प्रोड़क्ट के अंदर काम करता है इन सब के बारे में आज चर्चाय करेंगे बात करेंगे स्वागत है आपका अमारी यूट्यूब चैनल मेडिकल स्टोर हिंदी पर साथियों पोरान एलेंबिक कंपनी का प्रोड़क्ट आता है इसकी कॉस्त आती है 143 रूपी में 50 एमे प्रोड़क्ट के बाद में आपको पशू की जो ऊपर की पीट है उस पीट को गले के यहां से लेकर के पीछे की पूंच तक लगा देना है जिस प्रकार की आप इसके अंदर निकलने वाले इस स्टिकर के अंदर देख सकते हैं जैसा की आपडेट पा रहे होंगे यह आप इस प्रकार से इसको अपलाई करना है पीछे की तरब तक अब इसको कितना लगाना है इसको हर दस किलो बोडी वेट में वन अमेल लगाते हैं मीच अगर पशू एक कुंटल का है तो टेन अमेल और तीन कुंटल का है तो लगभग 30 अमेल तक इसको लगा दीजिए ऊपर समय में खत्म कर देता है जिसकी वजह से उनकी स्कीन इन सबसे फ्री हो जाती है और वो नरिश होना स्टार्ट हो जाती है यह दो तरीकों से पशुओं के उपर काम करता है पहले तरीके में यह आपके पशुओं को जो उपर टिक्स लगे हुए हैं उनको खत्म कर देता है तु आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं इसके जनरली कोई साइट इफेक्ट्स नहीं आते हैं अभी तक नहीं देखे गए हैं पर कभी-कभी हो सकता है कि इस इस्तिती में आप खूब सारे पानी से उसको वाश कर दीजिए अगर यह आपके किसी म्यूकस में में या कट वगरा के उपर लग गया है तो खूब सारा पानी से उसको दोईए और आप डॉक्टर से कंसल्ट करिए साथी साथ में इसको यूज करने में पूरी सेफटी आते हैं आप इसको आसानी से लगा सकते हैं कहीं भी लगा सकते हैं इसको सिर्फ उसके पीट के उपर आपको लगाना है और छोड़ देना है पशू को पशू को कुछ समय तक नहलाना नहीं हमें कुछ गंटों तक नहीं नहलाना है जिसके वजह से वह अच्छा से स्कीन के पर फेल जाए और सारे कीट्स जो उसके उपर बेटे हुए हैं वो सारे मर जाएं साथी यह 50 ml के आसपास में आता है और आप अपने पशुओं को पर इसका इस्तेमाल कर सकते हैं मैं फिर बता देता हूं कि पर 10 किलो बोडी वेट के उपर आपको 1 ml दवा लगनी चाहिए मिस अगर पशु तीन के इंटल का है तो 30 ml के आसपास में आप उसकी पीट पर अच्छे से लाइन बना दीजिए और छोड़ दीजिए कुछी समय के बात में आप देखेंगे कि आपका पशु बहारी कीटों से बिलकुल फ्री हो चुका है और बहुत आसानी से फ्री हो जाता है बहुत सारे मार्केट के अंदर आते हैं जैसे इस्प्रे हुए साबून हुए या लगाने वाली दवाईयां हुई जो एक्स्टरनल तरीके से लगाते हैं उनमें बहुत सारे जी के जंजाल साथ में जुड़े होते हैं उनको इस्तेमाल कैसी किया जाए ये किया जाए या ल है लाओ को दूसरी कंपनी का फ्लू में इतनी भी आता हो वन परसेंट में तो आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं और उस को उसकर सकते हैं ऐसे अम पोरों परण है यह आप देखते हैं मेरे हाथ में सब्सक्राफंबों तो आपने पशू को आपके पाल्द्व जानवरों इस अब को इन सबी बाहरी किटों से मुक्ती दिला सकते हैं। को मुक्ति दिलाने से आपका पशू स्वस्त biz可以 और क्रैंब कोई यह सोंख सकेगा तीन कोंख सकेगा जिसकी आपके पशव बहुत सारी बिमारियों से बचेड़ा quelques produce यह तर्व की यह के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए हमारे साथ जुड़े रही है बहुत बहुत धन्यवाद